नमस्कार, मैं doctor Kunal Roy, consultant general physician and managing director Health for You multi speciality clinic. Health for You multi speciality clinic में हमारे पास कई स्पेशलिटी डॉक्टर्स अवेलेबल हैं। पहला डॉक्टर नीतीश कौरा।
मैं doctor Nitesh Kaura health for you clinics में कार्यरत ऑर्थोपेडिक कंसल्टेंट सर्जन हूँ। हमारे क्लिनिक पे हर प्रकार की ऑर्थोपेडिक समस्याओं का इलाज होता है।
Consultant dermatologist doctor Priya Darshini.
I'm Dr. Priyadarshini, Chief Dermatologist. Here we have skin uh, treatments available for all kinds of your skin, hair and nail disorders, including your acne problems and cosmetological problems.
Doctor Nilesh Patil, जो कि जनरल लैप्रोस्कोपिक सर्जन है।
मैं doctor Nilesh Patil, general and laparoscopic surgeon N for you में कार्यरत हूँ। हमारे यहाँ पर सर्जरी रिलेटेड सारी बीमारियों का इलाज होता है।
लैबोरेटरी फैसिलिटीज जो कि हमारे lab head doctor Anand Jaiswal take care करते हैं।
मैं डॉक्टर आनंद हूँ, मैं कंसल्टेंट पैथोलॉजिस्ट हूँ, रिटायर्ड नेवी ऑफिसर हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो मशीनें रखी हैं वो स्टेट ऑफ the art है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारी जो सीबीसी की मशीन है वो जापानीज मशीन है। फिर ये हमारे हार्मोन एनालाइजर है।
हमारे यहाँ पे लेजर फिजियोथेरेपी की फैसिलिटीज भी अवेलेबल है। अल्ट्रासाउंड की भी फैसिलिटीज अवेलेबल है। हम यहाँ पे ईसीजी और इकोकार्डियोग्राफी की फैसिलिटीज भी रखते हैं और बोन मिनरल डेंसिटोमीटर जो कि डेक्सा स्कैन की फैसिलिटीज भी अवेलेबल है। Health for You multi speciality clinic में ये सारी सुविधाएं अवेलेबल है। Health for You is a complete solution to your health.
जय हिंद। मैं YAMIN NEWS ANDAMAN 24X7 में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप मेरे पीछे बोर्ड देख सकते हो। इस वक्त हम जो है राजीव गांधी वेलोड्रोम, जो ठीक हमारे बैडमिंटन court है हमारे जिमखाना ग्राउंड में, ठीक उसके बगल में खड़ा हूँ, जहाँ पर बास्केटबॉल court है। कई लोग यहाँ पे VOLLEYBALL भी खेलते हैं, बच्चे प्रैक्टिस करते हैं यहाँ पे, आ, वहाँ पे खड़ा हूँ। आज हम जो रिपोर्टिंग कर रहे हैं वो है वेलोड्रोम का, और हम सब जानते हैं वेलोड्रोम किस पर्पस में इस्तेमाल किया जाता है। वेलोड्रोम में जो है, जो साइकिलिस्ट होते हैं, जो साइकिलिंग करते हैं, वे लोग यहाँ पे अपनी प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पे वेलोड्रोम में कॉम्पिटिशन्स कराए जाते हैं। तो ठीक हम उसके सामने खड़े हैं। मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि वेलोड्रोम का जो उद्घाटन है आज से 31 साल पहले, यानी कि उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था। उस वक्त के हमारे सांसद श्री मनोरंजन भक्ता जी, उनके उपस्थिति में, और इसका जो फाउंडेशन स्टोन और इसका जो इनॉग्रेशन हुआ था वो उस वक्त के एलजी उपराज्यपाल श्री वक्कम पुरुषोत्तम जी, उन्होंने किया था। आप सोच सकते हो कि क्या पिछले इस 31 साल में आपने कभी सुना या देखा कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का डिस्ट्रिक्ट लेवल या स्टेट लेवल या नेशनल लेवल का साइकिलिंग कंपटीशन कराया गया हो? हमने तो नहीं सुना, हमारी जानकारी में ऐसी कोई बातें भी नहीं है। हाँ, कुछ लोगों से जब हमने बातें की तो उन्होंने कहा बहुत पहले यहाँ पे बच्चे जो है साइकिलिंग प्रैक्टिस किया करते थे, लेकिन यकीन मानिए हमने अपनी आंखों से तो कभी नहीं देखा, हो सकता है हमसे छूट गया होगा। अब बात कहने वाली ये है कि आखिर इस वेलोड्रोम का इस वक्त हाल क्या है। सूत्रों से हमें कुछ फुटेजेस मिले मिले हैं जो हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं और इस वेलोड्रोम का हालत देखिए। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इस बारे में हमें जो है हमारे ही द्वीपों के इच्छुक बच्चे जो साइकिलिंग में बहुत इंटरेस्टेड है, उन्होंने हमसे निवेदन किया कि कृपया इस पर एक रिपोर्ट बनाएं और प्रशासन के सामने रखें ताकि इस वेलोड्रोम की हालत जो है इसको जल्द से जल्द ठीक किया जाए और यहाँ के जो बच्चे जो इंटरेस्टेड है साइकिलिंग में वो यहाँ पे प्रैक्टिस कर सके और नेशनल या इंटरनेशनल लेवल में भाग भी ले सके। देखिए, हमारे द्वीपों में टैलेंट्स की कमी नहीं है, फिर चाहे कोई भी फील्ड क्यों ना हो। अभी हाल ही में हम सब ने देखा कैसे जयशीष बच्चा जो है मुआई थाई, जो हमारे देश में उतना पॉपुलर भी नहीं है, ना ही यहाँ पे हमारे अंडमान निकोबार में उसके लिए कोई सुविधा दी गई है कि वो बच्चा प्रैक्टिस कर सके, ना ही अंतर्राष्ट्रीय लेवल का कोई बॉक्सिंग रिंग है यहाँ पर, ना ही कोई ऐसा प्रोफेशनल ट्रेनर है। उसके बावजूद भी उस बच्चे की लगन ने, उसकी मेहनत ने उसे अंतर्राष्ट्रीय मंच तक पहुंचाया। सिर्फ पहुंचाया ही नहीं, यकीन मानिए प्यारे द्वीपवासियों, उस बच्चे ने, आप सब ने देखा कि उस बच्चे ने जो है हमारे भारत देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल तक लेकर आया। तो ये जुनून है हमारे द्वीपों के बच्चों में, लेकिन अगर उन्हें मूल सुविधाएं नहीं दी जाएगी, उनको सही तरीके का प्रशिक्षण नहीं दिया जाएगा, ट्रेनर्स नहीं प्रोवाइड किए जाएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं दिया जाएगा, तो वे बच्चे कैसे प्रैक्टिस करेंगे? कुछ एकाध होते हैं जो अपने माता पिता के सपोर्ट से, स्पॉन्सर्स की मदद से इसमें थोड़ा बहुत आगे निकल जाते हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो इंटरेस्टेड है, जिनको ये सपोर्ट नहीं मिल मिल पाता है। वे बच्चे क्या करें? वो तो पीछे रह जाएंगे, उनके सपने तो चूर हो जाएंगे। हर कोई क्रिकेटर नहीं बनना चाहता, हर कोई डॉक्टर, इंजीनियर या टीचर भी नहीं बनना चाहता। हमारे द्वीपों में ही ऐसे कई बच्चे हैं जो वाकई में साइकिलिस्ट बनना चाहते हैं, इंटरनेशनल लेवल का साइकिलिस्ट बनना चाहते हैं। छोटे बच्चे, ट्रस्ट मी, पाँच साल के बच्चे के पेरेंट्स ने हमें इस बारे में बताया कि उनका बेटा जो है रोज़ यहाँ पर आता है और ये अगल बगल ही साइकिलिंग करता रहता है और कभी मेन रोड है हमारा जिमखाना ग्राउंड से सटा हुआ, इसके यहाँ पे साइकिलिंग करता है। लेकिन प्रॉपर अगर वेलोड्रोम की सुविधा उस बच्चे को मिली होती तो आप सोच सकते हो कि पाँच साल का बच्चा अगर इस वक्त से लगातार ट्रेनिंग करे, उसको उनके माता पिता बेहतर से बेहतर ट्रेनर दिलाएं उनके, तो वो बच्चा कहाँ से कहाँ पहुँच सकता है। और उस बच्चे के पेरेंट्स जो है उसको बहुत सपोर्ट भी करते हैं। वो बच्चा बैडमिंटन भी खेलता है, चेस भी खेलता है, स्पोर्ट्स में काफ़ी इंटरेस्टेड है। और ऐसे और भी बच्चे हैं, जब हम उस बच्चे से मिले तो उसने, उसके माता पिता ने हमें और भी साइकिलिस्ट बच्चों से हमें मिलाया जो जो वाकई में चाह रहे हैं कि यहाँ का वेलोड्रोम ठीक हो और वे उसमें सीरियसली प्रैक्टिस करें और एक अच्छा साइकिलिस्ट बने। मगर अगर ऐसी सुविधा रहेगी स्पोर्ट्स को लेकर हमारे द्वीपों में तो फिर एकदम निसंदेह सा बात है कि उन बच्चों का सपना टूटना ही है। वे बच्चे ना चाहते हुए भी उस स्पोर्ट्स में जाएँगे या दूसरे फ़ील्ड में जाएँगे जिसमें उनका रुचि है ही नहीं। जो बच्चे साइकिलिस्ट बनना चाहते हैं, उनको हम ज़बरदस्ती बैडमिंटन प्लेयर बनाएँगे या उनको हम कहेंगे कि आप बास्केटबॉल खेलिए तो क्या ये मुमकिन हो पाएगा? आप बोलिए, आप इंटरेस्टेड हो डॉक्टर बनने के लिए, लेकिन आपको कहा जाएगा कि आप कानून की पढ़ाई करिए, आप लॉयर बनिए तो क्या ये मुमकिन है? बिल्कुल नहीं। वहाँ बच्चा डिमोरलाइज होता है और बच्चे को ये लगता है कि उसके लिए कोई नहीं है, उसके सपनों को पूरा करने के लिए कोई नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि उस पाँच साल का जो बच्चा है, उसके माता पिता उसके सपने को पूरा करने के लिए हर तरह की उसको जो है फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, उनके पास है। लेकिन उन बच्चों का क्या जिनके पास नहीं है, जिनके पास ऐसे माता पिता नहीं है जो उनको सपोर्ट दे पाएँ। तो क्या ये हमारे प्रशासन की, हमारे स्पोर्ट्स विभाग की ज़िम्मेदारी नहीं बनती है कि वे जो है, जो सुविधा सरकार के तरफ़ से दी गई है यहाँ पर, उसको अच्छे से मेंटेन करके रखें ताकि बच्चे उसका लाभ उठा सकें। तो वहीं हम दूसरी ओर ये भी देखते हैं कि कैसे बच्चे जो है, जब उनको स्पोर्ट्स के लिए अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं मिलती है तो खाली समय में वे जो है बेकार यहाँ वहाँ बैठे रहते हैं, अपना समय वेस्ट करते हैं और कई बच्चे बेकार बैठे रहने की वजह से अनाप शनाप हरकतों में पड़ जाते हैं, यहाँ तक कि ड्रग्स के भी आदी हो जाते हैं। हमारी भी ज़िम्मेदारी है, हमारे प्रशासन की भी ज़िम्मेदारी है कि वो ये इन बातों को सुनिश्चित करे कि बच्चों को जो है स्पोर्ट्स से जुड़े बेसिक फैसिलिटीज़ बराबर मिले। एक नज़ारा मैं आप लोगों को वह क्लिपिंग दिखाता हूँ जो हमें सूत्रों ने दिया है। पिछले इकतीस साल से उसका मेंटेनेंस नहीं किया गया है तो ये Khandar हाल होना ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। टोटल जो कॉम्प्लेक्स है वो वो टूट कर गिर रहा है। आप देख सकते हो कैसे टूट कर गिर रहा है, काई जम गई है। जो प्लेटफॉर्म जो प्लेटफॉर्म है वेलोड्रोम का जिसमें साइकिलिंग की जाती है, उसकी हालत पर एक बार नज़र डालिए। साइकिलिंग तो छोड़िए, हम चलने को भी उसमें तैयार नहीं होंगे, इतना खतरनाक बन चुका है। अगल बगल पूरी तरीके से जो है आप देख सकते हो कि घास फूस बेल लटक रहे हैं, पूरी तरीके से एक अच्छा सुंदर सा वेलोड्रोम आज जो है Khandar की हालत में पड़ा हुआ है। जरूर एक बार आइएगा और यहाँ इस नज़ारे को देखिएगा, आपका भी दिल अफसोस करेगा। वेलोड्रोम के अगल बगल भी आप जाने को तैयार नहीं होंगे क्योंकि पूरा रास्ता काई से भरा पड़ा हुआ है, इतना बुरा हालत है। वेलोड्रोम के अंदर में छोटा सा एक तालाब बन चुका है, हाँ, कई हिस्से में तो पानी जम जम कर दलदल बन चुका है। उसके बावजूद भी कुछ बच्चे आते हैं यहाँ पे प्रैक्टिस करने के लिए। बच्चे नादान होते हैं, उन्हें नहीं पता। कम से कम वहाँ पर कोई गेट लगाकर नो एंट्री का बोर्ड लगाना चाहिए, क्योंकि हमें यह भी पता चला है कि बच्चे वहाँ पर अभी भी जाते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। अगर वे उस गड्ढे में गिर गए या दलदल में उनका पाँव फंस गया तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? और उन सबसे बेटर है कि अगर इसको जल्द से जल्द इसको ठीक करा दिया जाए तो वही बच्चे जो उसमें उसमें प्रैक्टिस करना चाहते हैं उनको तो ये सुविधा मिल पाएगी। किस चीज़ की कमी है? क्या अप्रूवल नहीं हो रहा है? मेंटेनेंस करने में कोई दिक्कत आ रही है? जनता ये सारे सवाल हमसे पूछते हैं, वही सवाल हम प्रशासन के सामने रखना चाहते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वे हमें जवाब भी देंगे। फाइनेंस नहीं है, फंड नहीं है इसके लिए, आखिर तकलीफ कहाँ है? ऐसा कोई पीआरओ है जो इन सारे सवालों का जवाब देगा जनता के? जनता हमसे पूछती है, हम तो सवाल उठाते हैं, जनता की बातें आप लोगों के समक्ष रखते हैं, लेकिन इसका जवाब हमें कहाँ से मिलेगा? हम क्या कहें जनता को कि आखिर ये काम क्यों रुका हुआ है, आखिर ये वेलोड्रोम क्यों इस हालत में पड़ा हुआ है, क्यों इसका मेंटेनेंस नहीं हो रहा है, क्यों इसको दोबारा से नहीं बनाया जा रहा है? वहीं अगर हम स्टेडियम से जिमखाना ग्राउंड का जो मेन स्टेडियम है और वेलोड्रोम का बीच का जो जगह देखें तो अभी फिलहाल यहाँ पे एक इंडोर क्रिकेट प्रैक्टिस के लिए एक जगह बनाया गया है। बहुत अच्छी बात है, बहुत सारे बच्चे आते हैं यहाँ पे। उसी के अगल बगल इतना सारा खाली जगह है, उसको भी मेंटेन नहीं किया जाता है, जंगल बन चुका है। वहाँ पे कीड़े मकोड़े सांप कनखजूरा सारे वहाँ पे बसते हैं, जहाँ पे बच्चों का खेलने का जगह है। हमारे अंडमान निकोबार में ज़्यादातर समय तो हम देखते हैं कि बारिश होती है और इस समय में ऐसे जहरीले जानवर बाहर आ सकते हैं, बच्चों पर अटैक कर सकते हैं, बच्चे फिसल कर गिर सकते हैं, चोटिल हो सकते हैं। कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जो हम अगर ध्यान दें तो ये सारे मुद्दे हमें दिखाई देंगे। SAI, sports authority of India, जो इसकी देखरेख करती है, क्यों नहीं देखती है कि जितने यहाँ पे अनवांटेड घास फूस उगे हुए हैं, जितने जगह जगह पे जो काई जमा हुआ है, कम से कम क्लियर करके रखे ताकि बच्चे चोटिल ना हो, इसमें गिरे नहीं बच्चे लोग। बच्चा है, बहुत अच्छा फुटबॉल प्लेयर है, आप सिर्फ सोच के देखिए, और अगर वो अनजाने में यहाँ पे गिर जाता है, उसकी हड्डी टूट जाती है, तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? आजीवन वो जो है फुटबॉल खेल नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि वो जिस रास्ते से स्टेडियम के अंदर ही आ जा रहा था वहां पर साफ सुथरा नहीं था, काई जम गई थी और जिसकी वजह से वो फिसल कर गिर गया और उसने अपनी हड्डी तोड़ा ली। ये मुमकिन है ना? ये पॉसिबल है? यकीन मानिए अगर ऐसा कोई भी इंसिडेंट होगा तो अगले दिन उस जगह की पूरी सफाई हो जाएगी। तो हम उस वक्त का इंतजार क्यों करें कि दुर्घटना होने दे, उसके बाद ही हम कोई कदम उठाएं? क्यों नहीं हम पहले से ही इन सारे जगहों को जो है अपनी अपनी जिम्मेदारी समझकर इसको साफ सुथरा रखें।
एक स्टेडियम कैसा होना चाहिए, एक बास्केटबॉल कैसा होना चाहिए, एक VOLLEYBALL court, उसको तो हम VOLLEYBALL court कहेंगे ही नहीं, पोल्स है ही नहीं, प्रॉपर नेट है ही नहीं। पोल्स के जगह पे बच्चों ने, जो इतने सारे बच्चे वहां पे खेल रहे हैं, मैं आप लोगों को स्क्रीन में दिखाऊंगा, मुझे तो लगता है उन्होंने खुद से गाड़े हैं। दोनों तरफ बड़े लकड़ी का सहारा लिया हुआ है और झूलती हुई दोनों लकड़ियों के बीच में उन्होंने नेट फंसा के रखा है कि नेट भी काफी पुराना सा लग रहा है, या उसमें हमारे बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो आप इस जुनून को देख सकते हो सर कि बच्चे स्पोर्ट्स के फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं। ऐसे तो डिपार्टमेंट बहुत सारे प्रोग्राम कराते हैं कि बच्चों को जो है प्रोत्साहित किया जा रहा है, बच्चों के लिए ये दिया जा रहा है, बच्चों के लिए वो दिया जा रहा है कि वे जो है स्पोर्ट्स में आगे बढ़े, लेकिन क्या दिया जा रहा है, हकीकत कुछ और है, कहा कुछ और जा रहा है। तो ये दोहरा रवैया किस लिए? जितने बच्चे अगर यहाँ पे जो खेल रहे हैं हम उनसे बात करेंगे तो मैंने जो कही है वो बहुत कम कही है, मुझसे ज्यादा शिकायत ये बच्चे खुद अपनी जुबानी कहेंगे। कुछ बच्चे तो रोने भी लग जाएंगे क्योंकि वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है बास्केटबॉल प्लेयर बनने में, VOLLEYBALL प्लेयर बनने में, साइकिलिस्ट बनने में, क्रिकेटर बनने में, मगर उनको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी जाती है। हॉकी के नाम यहाँ पर लिखा हुआ है कि हॉकी प्लेग्राउंड, आप मुझे कृपया करके बताइए कि यहाँ पे हॉकी प्लेग्राउंड कहाँ पर है। मुझे धमाल फिल्म का वो सीन याद आ रहा है जहां पे फिल्म का एक कैरेक्टर जो है एक चित्र बिक्री करता है दूसरे कैरेक्टर को और ये कहकर बिक्री करता है कि घोड़ा घास खा रहा है। अगर उस पेंटिंग में ना तो घोड़ा होता है ना तो घास होता है। क्या ये बोर्ड उसी का एक उदाहरण है? ऐसे ऐसे मजाक बन रहे हैं बच्चों द्वारा हमारे विभागों को लेकर, ऐसे बोर्ड्स को लेकर कि राजीव गांधी VELODROME जो कि ना के बराबर है, यहाँ पे सिर्फ दिखाने के लिए वहां पर है, एंड हॉकी प्लेग्राउंड जो कि है ही नहीं। डेबोरा नाम तो हम सब ने अंडमान निकोबार में सुना है, जिसने साइकिलिंग में हमारे ना सिर्फ अपना बल्कि हमारे आइलैंड्स का नाम रोशन किया है। एक नज़ारा आप इस पर भी देखिए, ये है टेम्पररी टॉयलेट। वैसे तो सरकार ने सुविधा दी थी कि हर स्पोर्ट्स के लिए जो अलग-अलग कॉम्प्लेक्स बनाया गया है, जो परमानेंट कॉम्प्लेक्स है वहां तो शौचालय की फैसिलिटी है, मगर ऐसे जो खुला जगह है जहाँ पे बच्चे प्रैक्टिस करते हैं वहां पर भी एक टेम्पररी टॉयलेट बना के दिया गया था, लेकिन आज उसका हालत क्या है आप एक नज़ारा देखिए। न जाने कितने बरसों से वो वहां ऐसी कैसी पड़ा हुआ है, ना तो उसको उठाया गया है या ना ही उसको दोबारा से रिस्ट्रक्चर करके चालू किया गया है। एक बात और मैं हमारे प्रशासन के ध्यान में लाना चाहूँगा कि यहाँ पे बहुत सारे हमारे खिलाड़ी हैं जो अनेकों प्रकार के स्पोर्ट्स प्रैक्टिस करने के लिए यहाँ पर आते हैं। इन लोगों को जो है मेन गेट से पार्किंग करने के लिए नहीं दिया जाता है, कहते हैं कि पार्किंग बाहर किया जाए, जबकि बच्चों का और खिलाड़ियों का ये कहना है कि अंदर बहुत सारा स्पेस है, पार्किंग करने के लिए ही है, तो फिर उनको क्यों रोका जा रहा है। इस बारे में भी जो भी जिम्मेदार अधिकारी है ये कृपया करके इसको स्पष्ट कीजिए कि क्या बच्चे जो हैं अपनी गाड़ियों को स्टेडियम के अंदर पार्किंग में ला सकते हैं या नहीं ला सकते हैं। बच्चों का कहना है जब वो प्रैक्टिस करने स्टेडियम के अंदर आ रहे हैं तो फिर उनको पार्किंग रास्ते पे क्यों करना है।
हम जब इस वेलोड्रोम की कवरिंग कर ही रहे थे तभी यहाँ से हिंदू राष्ट्र शक्ति के राजेश जी, अंशुमन रॉय जी और वार्ड नंबर छः के काउंसलर श्री अजीजुर रहमान जी भी यहाँ से गुजर रहे थे और उन्होंने भी जो है इस पर अपनी इच्छा जताने की बात कही है। तो चलिए हम उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इस विषय पर उन्हें क्या कहना है। जय हिंद सर।
जय हिंद YAMIN भाई। एक्चुअली देखिए यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर ही रहे थे कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में हर एक सेक्टर का जो हालत है आ, ये बहुत ही आ, मतलब सोचने वाला बात है कि यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन जो आ, बोलता है कि काफ़ी कुछ काम कर रहा है तो एक्चुअली वो दिखता नहीं है। जैसे कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अंडर में जो भी स्टेडियम्स और प्लेइंग फील्ड है उनका हालत देखिए क्या हालत है। ठीक है, कम से कम ठीक है, दूसरा फील्ड हम छोड़ देते हैं, जैसा रोड, इलेक्ट्रिसिटी, पानी, कम से कम चलिए ये सब छोड़ देते हैं अभी फिलहाल। अब sports authority of India Andaman and Nicobar island में जो हालत करके रखा है उसका एक बार नज़ारा देखिए। ये वेलोड्राम आप सोचिए जब कितना साल पहले बना था ये और करोड़ों का लागत से बना था। मुझे नहीं लगता है कि मेरे नॉलेज में आज तक यहाँ पे कोई कंपटीशन हुआ है या बच्चों को यहाँ पे प्रैक्टिस भी करवाया कराया गया है। शुरू शुरू में जब बनाया था तब मेरे ख्याल से एलजी या वो तब के एलजी या दो चार जो प्लेयर्स लोग थे एक दो राउंड मारते थे, हम एक बार देखे हैं। उसके बाद से कंस्ट्रक्टिव काम यहाँ पे आज तक नहीं हुआ है। ये पैसा का हुआ किया है फर्स्ट। सेकंड है, हमारे आइलैंड्स में इतना मतलब बच्चे जो है स्पोर्ट्स में आना चाहते हैं, अपना हुनर जो है दिखाना चाहते हैं, उनके लिए क्या प्रावधान रखे हैं यहाँ पे? कुछ हाई लेवल लोग ही यहाँ पे आएंगे, उनका फीस लेंगे या फिर उनसे सेटिंग करेंगे और उनके बच्चों को यहाँ पे खिलाएंगे। जो गरीब तबके के हैं, जो वाकई में मेहनत कर रहे हैं अपना कैरियर को स्पोर्ट्स में बनाने के लिए, उनके लिए ये ये अथॉरिटीज क्या कर रहे हैं? इतना करोड़ों का आबादी नहीं है यहाँ पे कि आपको ढूंढना पड़ेगा। ये छोटा सा जगह है, आपके रिश्तेदार में से ही कोई बच्चा हुनर वाला निकल जाता है, आप प्रोत्साहित करके यहाँ पे लेके आइए ना। कली का आप देखिए ना, वो बच्चा जो जय जयशीष जो आपका वर्ल्ड चैंपियन खेल के आए हैं, उनको रिंग, उनको खेलने के लिए एक प्रैक्टिकल रिंग नहीं है, फिर भी वो यहाँ यहाँ से जाकर जो है ब्रोंज जीत के आया है। तो शर्म किसको आना चाहिए? पब्लिक को आना चाहिए या स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को आना चाहिए?
अजीजुर रहमान जी कुछ कहना चाहेंगे इस विषय पर?
YAMIN जी, आप देख सकते हैं कि ये राजीव गांधी वेलोड्रम और हॉकी प्लेग्राउंड जो लिखा हुआ है इसमें, साइकिलिंग का जो वेलोड्रम जो बना था साइकिलिंग के पर्पज़ के लिए बना था, प्रैक्टिस के लिए। और हमने देखा भी है काफ़ी, जब नया नया बना था तो काफ़ी स्पोर्ट्स में जितने भी स्टूडेंट्स थे वो प्रैक्टिस करते थे यहाँ पे। और हॉकी का तो मैंने कभी देखा नहीं है, शायद इसी में मल्टीपर्पज़ यूज़ हो सकता है कि इसको हॉकी के लिए भी यूज़ करते होंगे। बट आप देखो ग्राउंड का हालत कि इतना झाड़ी से जंगल
दलदल हो गया है सर एक साइड में पूरा।
दलदल ये साइड का ग्रास उगा हुआ है उसमें और वो उस पर देखिए पूरा जो है जंगल आ गया है रेलिंग पे। तो एक तो या तो आप ग्राउंड को रेगुलर यूज़ करो, आप अगर ये फेलियर है साइकिलिंग के लिए तो आप इसको जो है नया बनाने के लिए कहीं और पे ये करिए। और नहीं है तो भी कम से कम यहाँ के बच्चों को जो है खेलने के लिए परमिशन दे दे दीजिए। आप आप देखिए बास्केटबॉल court है, ये भी यानी कि अब ख़त्म हो गया है। आप देखिए उसका पूरा झाड़ू मार रहे हैं, वो पूरा उसका जो है नीचे का जो बेस निकल के ऊपर आ रहा है। ट्रैक पूरा अंदर से डैमेज हुआ पड़ा, एकदम टूटा हुआ, उसमें कोई भी साइकिलिंग नहीं कर सकता। मेरा रिक्वेस्ट ये है कि यहाँ पे एक स्विमिंग पूल बनाया गया है, ओलंपिक साइज़ का जो है स्विमिंग पूल बनाया गया है फिफ्टी मीटर का। तो मैं, मेरा रिक्वेस्ट है कि यहाँ के पेरेंट्स का मैं, मैंने पहले भी डीपीसी मीटिंग में भी जो है जिला परिषद में डिमांड रखा था 2013 में कि यहाँ पे जो है एक प्ले पूल, जो स्विमिंग पूल है बच्चों का ना, और यहाँ काफ़ी अच्छा पार्किंग भी है। इस जगह पे अगर जो है, क्योंकि कोई भी साइकिलिंग करने आएगा तो पार्किंग की ज़रूरत नहीं है उसको, तो कम से कम एक प्ले पूल यहाँ पे बना दे बच्चों के लिए, जो क्योंकि अंडमान के जितने भी बच्चे हैं, ये हर बच्चे को जो है स्विमिंग आना ज़रूरी है, क्योंकि हम रहते हैं ऐसे जगह में, चारों तरफ से पानी से भरा हुआ आइलैंड है। अगर जो चीज़ पर्पज़ के लिए बनाए अगर वो यूज़ नहीं करते हैं तो कुछ और नया लेकर आए कि जो यहाँ से दो साल, तीन साल, चार साल के बच्चे, पाँच साल के बच्चे जो है स्विमिंग क्लासेस जाए और जो है स्विमिंग सीखे।
राजेश जी कुछ कहना चाहेंगे?
YAMIN जी नमस्कार। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, हमारा अंडमान निकोबार जो है यूनियन टेरिटरी के नाते सीधा दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर आता है। हमारा जो dynamic prime minister Modi ji Khelo India पर इतना पैसा खर्च कर रहे हैं, इतना फंड दे रहे हैं अंडमान एडमिनिस्ट्रेशन को, आप लोग यूटिलाइज करिए ना। कर क्या रहे हैं आप लोग एसी चैम्बर में बैठकर? आप लोग ये सब चीज़ को थोड़ा देखिए, डेवलप करिए इसको। वेलोड्रोम एक टाइम में साइकिलिंग के लिए जाना जाता था, साइकिलिंग करते हैं यहाँ पे, आज उसका हालत ये है। और कम से कम
सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि हमारे आइलैंड में वो हुनर है, यहाँ पे साइकिलिस्ट लोग हैं, फेमस वर्ल्ड फेमस साइकिलिस्ट लोग हैं। डेबोरा है, आपको पता है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में 1992 में भी हमारे बीच में है वो national gold medalist Prakash Adhikari, ठीक है, जो जो जी हाँ, वो खुद एक स्पोर्ट्स पर्सन है।
जो जिला परिषद मेंबर?
YAMIN जी, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में कुछ सालों से हम देख रहे हैं कि ड्रग्स के पीछे में police department, anti narcotic department जो है लगा पड़ा है। और आप हर न्यूज़ में देखोगे कि मेरे ख्याल से एक 18 साल से लेके पैंतीस साल का बीच का ही जो एज के लोग हैं ये ड्रग्स के अंदर में इन्वॉल्व है। क्यों है? क्योंकि अगर वो स्पोर्ट्स में भी इंटरेस्ट रखता होगा ना, जैसा आपने कहा है, कहाँ पे आके इंटरेस्ट दिखाएगा वो।
उनके पास इतना पूंजी नहीं रहता है कि अपना इक्विपमेंट्स और अपना सब कुछ खरीद के जो है अपना कैरियर बनाने जाए। वैसे लोगों को अगर आप ठीक भी करना चाहते हो, अगर उनका स्पोर्ट्स में भी अगर दिल है, अगर कोई बास्केटबॉल खेलना चाहता है, यहाँ पे आप ये court में ला के क्या क्या प्रोत्साहन दिखाओगे आप कि आप आप इंटरेस्ट दिखाओगे कि वो यहाँ पे खेलेगा? और पुलिस डिपार्टमेंट्स के पास भी भी या फिर नारकोटिक डिपार्टमेंट्स के पास या फिर जो जो, जो रिहैब सिस्टम्स यहाँ पे जो एक बनाने का कोशिश किया जा रहा है, उसमें ये सब चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है सर।
बिल्कुल बिल्कुल।
स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट बहुत वाइटल पार्ट होता है एक सोसाइटी को डेवलप बनाने के लिए। वहाँ के जितने भी बच्चे हैं, यूथ्स हैं, जो स्पोर्ट्स में रुचि रखते हैं, वो रुचि रखेंगे भी तो कौन सा स्पोर्ट्स में रुचि रखेंगे? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में मैं रिक्वेस्ट करूंगा यहाँ का आला ऑफिसर्स से कि ये सब चीज़ को ध्यान दे।
फर्क पड़ता नहीं है इन लोगों को, क्योंकि इस लोग आते दो साल तीन साल के लिए आते, घूमते फिरते, टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तरह आते इस लोग, खाते कमाते निकल जाते। हम लोग तो रहना जीना सब यहीं पे है ना।
ये मुद्दे में भी हमको समझना पड़ेगा कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में ब्यूरोक्रेसी टोटली फेल कर रहा है अंडमान एंड निकोबार के रिसोर्सेस को।
एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा, पर ईयर हमारा जो फंड आता है पाँच हजार नौ सौ करोड़ इस बार अलाउट हुआ है, वो कहाँ जाता है सब फंड? किसके लिए? डेवलपमेंट के लिए तो भेजता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो आप लोग कर क्या रहे हैं अपने एसी चैम्बर में बैठ के? ये खासकर मैं यहाँ के ब्यूरोक्रेट्स को बोलना चाहूंगा, प्लीज आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिए, अंडमान के बारे में भी सोचिए। ये मत सोचिए आप बाहर से आए तो यहाँ हमको करना क्या है, अपना जॉब करके जाना है। तो what is your job, आपका काम क्या है?
कम से कम इतना शर्म करिए कि भैया दिख रहा है ऐसा पब्लिक को, आप ऐसा ऐसा घपला करो कि ना दिखे, ये तो दिख रहा है, फिर भी इतना इतना दिखने के बाद भी शर्म नहीं आता, तो आप सोच सकते हो कौन सा लेवल के इंसान है उन लोग।
ये जो बातें हम सुन रहे हैं, ये जो निंदा हो रही है यहाँ पे प्रशासन की, ये जो आलोचनाएं लगातार लोग बोल रहे हैं, ये बहुत कम है। यकीन मानिए सर, हम आपको कह रहे हैं कि ये बहुत कम है। अगर आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाएंगे, किसी भी स्पोर्ट्स मैटर को जो हमने कवर किया तो वहां पे ऐसी ही बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं। आप वहां पे भी पढ़ सकते हो कि आम जनता क्या क्या कहती है ब्यूरोक्रेसी को लेकर, स्पोर्ट्स विभाग को लेकर। इनका यही कहना है कि बिना किसी सुविधा के अगर हमारे बच्चे अंतर्राष्ट्रीय मंच तक जा सकते हैं, वहां से मेडल लेकर आ सकते हैं, डेबोरा कहिए या फिर अभी लेटेस्ट हमारा मुआई थाई वर्ल्ड चैंपियनशिप में जाके जयशीष दस साल का बच्चा ब्रॉन्ज मेडल लेकर आता है हमारे देश के लिए। उसके पास कोई सुविधा नहीं थी सर। बॉक्सिंग रिंग जो होता है उसको उसकी नॉलेज तक नहीं है, उसका प्लेटफॉर्म का एक अलग ही होता है। आप जो फुट मूवमेंट जमीन पर करते हो, मट्टी पर करते हो और फिर उस बॉक्सिंग रिंग में करते हो, बहुत फर्क पड़ता है। उसके बावजूद भी इतनी कठिनाइयों से अपने डेडिकेशन से उसने जो है हमारे देश के लिए ब्रॉन्ज मेडल आया। डेबरा भी मेडलिस्ट हैं, साइकिलिस्ट हैं, लेकिन यहाँ पे सुविधा के नाम पे, उनके ट्रेनिंग के नाम पे, उनके ट्रेनर्स के नाम पे ज़ीरो। यही बातें हिंदू राष्ट्र शक्ति के राजेश जी, अंशुमन जी कह रहे हैं, अजीजुर रहमान जी कह रहे हैं। और अगर आप जनता से इसका फीडबैक लोगे तो यकीन मानिए आप उनके स्पॉन्सर्स को सुन नहीं पाएँगे। यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे हैं जो साइकिलिंग करने में बहुत इंटरेस्टेड है। छोटी छोटी साइकिल अपनी लेकर आते हैं यहाँ पे चलाने के लिए, मगर उनको वो जगह नहीं मिलती तो मुख्य रास्ते पर ही चलाने लग जाते हैं। कल को अगर कोई दुर्घटना होगी तो फिर उसका ज़िम्मेदारी कौन लेगा? हम एक अच्छे खिलाड़ी को खो देंगे। इससे पहले कि ऐसा कुछ हो, अगर इसको ठीक कर दिया जाए, इस वेलोड्रोम को ठीक कर दिया जाए जो सालों से इस तरह बंजर पड़ा हुआ है, इसे बंजर कहें क्या कहें, ये हम आप जब खुद आके यहाँ पे देखोगे तो आप खुद ही इसके लिए एक बेटर नाम बता सकते हो। वेलोड्रोम की जगह यहाँ पे कुछ और लिखा जा सकता है। आखिर परेशानी किस बात की है, ये सवाल करते हैं अंशुमन जी और राजेश जी। फंड की कमी है, अप्रूवल की कमी है, कमी है तो किस बात की कमी है या किस बात का आलसपन है कि ये काम नहीं हो रहा है। हमें पूरा यकीन है कि हमारे इस रिपोर्टिंग के बाद में हमारे जो सेक्रेटरी स्पोर्ट्स हैं वो इस पर बहुत ही गंभीरता से संज्ञान लेंगे और इस पर सोच विचार करेंगे, क्योंकि ये चंद लोगों का नहीं, आज हम यहाँ पर आए क्योंकि बहुत सारे लोगों ने, खासकर साइकिलिस्ट लोगों ने हमसे ये निवेदन किया, वे सामने नहीं आना चाह रहे। वे कहते हैं कि हम आके सामने बोलेंगे तो हमारा फ्यूचर खराब हो जाएगा, ये हमारे पीछे पड़ जाएँगे कि तुमने कंप्लेंट क्यों किया करके। आप सोचिए, इस डर को सोचिए कि वो सीखना भी चाहते हैं मगर वो अपनी जो परेशानी है उसको कैमरा में आके बोलना भी नहीं चाहते। वे हमसे निवेदन करते हैं, हमें रास्ते में पकड़ते हैं, हमें फोन करते हैं कि हमारा साइकिलिंग ग्राउंड ठीक करवा दीजिए। हम ठीक नहीं करवा सकते, लेकिन हम उनकी आवाज़ जो है आप तक पहुंचा सकते हैं सर, और यही हम अपना काम कर रहे हैं इस उम्मीद के साथ कि आप जो है इस बात को बहुत गंभीरता से लोगे। छोटे बच्चे हैं सर, एक साइकिलिस्ट है हमारे द्वीपों का, पाँच साल का नन्हा बच्चा जो साइकिलिंग में बहुत अच्छा है। मैं उनके माता पिता के आग्रह पर मैं नाम नहीं बताना चाहता हूँ, लेकिन I am sure कि अगर आप लिस्ट देखोगे तो आप समझ जाओगे किन बच्चों की बात मैं कर रहा हूँ। और ऐसे बहुत सारे हैं। डेबरा ने भी हमारे द्वीपों का नाम रोशन किया है मेडल्स लाकर। उसने यहाँ से प्रशिक्षण नहीं लिया, यहाँ पर ट्रेनिंग नहीं की, उस सड़कों में उन्होंने प्रशिक्षण लिया है सर। अगर उसको एक प्रॉपर ट्रेनिंग, जिस तरीके से वो उसका ट्रैक होता है उस पर अगर उसको ट्रेनिंग मिले तो आप खुद अंदाजा लगा सकते हो कि अगर सड़क में ट्रेनिंग करके वो इतना आगे जा सकता है तो फिर प्रॉपर ट्रैक अगर डेबरा जी को या डेबरा जैसे और साइकिलिस्ट को मिल जाए हमारे द्वीपों में तो वो कहाँ से कहाँ पहुंच जाएंगे। अंडमान की जनता जो है पूरी तरीके से आप लोगों के उस एक ऑर्डर पर निर्भर करते हैं कि आप हमारा भविष्य कैसा बनाना चाहते हो। क्या आप हमारा भविष्य सुनहरा बनाना चाहते हो? क्या आप चाहते हो कि अंडमान के बच्चे भी जो है हर फील्ड में आगे बढ़े? तो कृपया करके जनता की इन बातों को, उनकी जो भी आलोचनाएं हैं, निंदा जो वे कर रहे हैं, उनकी जो प्रार्थनाएं हैं, उनको ध्यानपूर्वक सुनिए और उसका कोई ना कोई समाधान भी जल्द से जल्द निकालिए सर। इसी उम्मीद के साथ और cameraperson DEEPIKA SONI के साथ मैं YAMIN, NEWS ANDAMAN 24X7। जय हिंद।